नमस्कार, आप देख रहे हैं TPV News और मैं हूँ आपके साथ अश्विनी सरोही। बुलेटिन की शुरुआत करेंगे इस वक्त की बड़ी खबरों के साथ। Rajasthan पुलिस कांस्टेबल भर्ती परीक्षा 2021 के पेपर लीक मामले में चिड़ावा पुलिस ने कार्रवाई करते हुए चार आरोपियों को गिरफ्तार किया है। एडिशनल एसपी तेजपाल सिंह ने बताया कि चिड़ावा में पूर्व में गिरफ्तार किए गए एक कोचिंग संचालक और दो अन्य युवकों से पूछताछ की गई, जिसके बाद चार अन्य आरोपियों की गिरफ्तारी हुई है। इस मामले में चिड़ावा पुलिस ने अब तक सात लोगों को गिरफ्तार किया है।
भर्तियों में अनुचित साधनों के प्रयोग के संदर्भ में जो प्रकरण यहाँ चिड़ावा थाने पर पंजीबद्ध था, उसमें पूर्व में ही तीन मुलजिम गिरफ्तार किए जा चुके हैं और उनसे हुए अनुसंधान और अन्य तकनीकी साक्ष्यों के आधार पर आज चार मुलजिम और गिरफ्तार किए गए हैं। उनसे गहनता से अनुसंधान कर रहे हैं, जो भी साक्ष्य आएगा उसके आधार पर अग्रिम कार्रवाई की जाएगी।
वरिष्ठ Congress नेता राजकुमार शर्मा ने अपने जन्मदिन पर प्रकृति बचाने का संदेश दिया। शर्मा के जन्मदिवस पर Congress के कई वरिष्ठ नेताओं ने उनसे मुलाकात कर शुभकामनाएँ प्रेषित की। इस मौके पर शर्मा ने आए हुए सभी आगंतुकों से जल और वृक्ष बचाने का संदेश दिया। जहाजपुर क्षेत्र के शकरगढ़ थाना में बजरी से भरे डंपर ने एक बाइक को टक्कर मार दी। हादसे में बाइक सवार दो युवकों की मौके पर ही मौत हो गई। बता दें कि दुर्घटना में रामा का खेड़ा निवासी महेंद्र और नाथुना निवासी संजय की मौत हो गई। वहीं सूचना पर पहुँची शकरगढ़ थाना पुलिस ने मृतकों के शवों का पोस्टमार्टम करवाकर शव परिजनों को सुपुर्द किया। साबला में 19 मई को बिना नंबर के ट्रैक्टर ने एक बाइक को टक्कर मार दी थी, जिसमें दो युवक गंभीर रूप से घायल हो गए थे, जिसके बाद गंभीर घायल प्रकाश और हितेश को डूंगरपुर के एक अस्पताल में भर्ती करवाया गया था, जहाँ से प्रकाश को उदयपुर रेफर किया गया था। इलाज के दौरान प्रकाश की मृत्यु हो गई। इस मामले में अब मृतक के भाई ने रिपोर्ट दर्ज करवाई है, जिसके आधार पर पुलिस ने जाँच शुरू कर दी है। हिंडौली में पुलिस ने 20 महीने से अवैध मादक पदार्थ डोडा चूरा बेचने के फरार आरोपी धनराज धाकड़ को गिरफ्तार करने में सफलता प्राप्त की है, जो पुलिस रिमांड पर चल रहा है। बता दें कि पुलिस ने 21 अगस्त 2020 को 11 कट्टे अवैध मादक पदार्थ डोडा पोस्ट बरामद किया था, जिसमें कुल 211 किलो मादक पदार्थ डोडा मिला था। इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। देश प्रदेश की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए TPV News. नमस्कार।